नमस्कार, आदाब और NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है विजू कृष्णन, जो ऑल इंडिया किसान सभा के जॉइंट सेक्रेटरी है। विजू किसान सभा के साथ मिलकर देश भर में किसानों के संघर्ष का हिस्सा रहे हैं, जिससे कि किसानों की ज़िंदगियों में और खेती के हालात में कुछ सुधार आ पाए। तो विजू, आज हम आपसे MSP या जो न्यूनतम समर्थन मूल्य होता है उसके ऊपर चर्चा करना चाहते हैं। तो उसकी घोषणा में सरकार ने अभी कुछ देरी कर दी है, तो जब ये देरी होती है तो उससे खेती पे क्या असर आता है और ये कब घोषणा इसकी कब कर दी जानी चाहिए थी?
नहीं, इसकी घोषणा किसान जो नया फसल का बुआई से पहले अगर होती है तो किसान को सोचने का एक मौका होता है कि किस फसल के लिए बेहतर दाम मिल सकता है और उस हिसाब से वो क्या फसल बोना है उस पर एक सोच हो सकती है। और ये सरकार इसमें काफ़ी देरी की है और पिछले 4 साल में जो ये सरकार जिस तरीके से उम्मीदें जगाई थी किसानों का कि बेहतर दाम मिलेंगे, उससे पीछे हटे हैं, किसानों को धोखा दिया है। तो इसलिए किसानों के सामने ये है कि जैसे उनका हर साल का एक खेती होती थी, जो फसल वो बोते आए हैं उसको वो आगे बढ़ाने का ही एक मात्र उपाय उनके सामने है। ये कोई इंसेंटिव के तौर पर किसानों को सरकार के ओर से कोई आश्वासन नहीं मिला है। जो पहले से किसान करते आए हैं उसी तरीके से खेती में वो लगना पड़ा है। उनको कोई एक मौका नहीं दिया गया कि अगर जैसे कि दलहन का ज़्यादा खेती का एक पॉलिसी सरकार का है, तो अगर दाम उसका बेहतर दाम का एक घोषणा होती पहले ही, तो किसान को वो एक पॉसिबिलिटी था कि उस फसल का बुआई ज़्यादा हो सकता था। वो मौका बिल्कुल नहीं दिया गया है।
तो और अब हम जो मूल्य की भी बात करें, जो न्यूनतम मूल्य है हमारा, उसका जो सरकार ने अभी बोला बजट के दौरान भी कि वो स्वामीनाथन कमीशन के हिसाब से ही तय कर दिया गया है, पर उसके भी फॉर्मूला हमने देखा है जो इस्तेमाल किया गया है उस फॉर्मूला हिसाब करने के लिए वो कुछ अलग है। तो वो जो C2 plus 50% cost की जगह A2 plus FL इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उससे किसानों पे क्या असर पड़ा है और वो दाम कैसा रहा है?
नहीं, ये जो सरकार खास करके मोदी जी और भाजपा, उनका चुनाव प्रचार में सबसे ज़्यादा जो बात कहे ये है कि स्वामीनाथन कमीशन का जो सिफारिश है वो लागू करेंगे। उत्पादन का जो सभी खर्च है उससे कम से कम 50% ज़्यादा न्यूनतम समर्थन मूल्य होगा। सत्ता में आने के बाद एक हफ्ते के अंदर हम लोग अखिल भारतीय किसान सभा से कृषि मंत्री से मिले और मांगे कि ये आप लागू कीजिए। वो तुरंत इसमें कि ये चुनाव के समय में बहुत कुछ कहते हैं, तो उसी तरीके से हम लोग कहे हैं और इसको लागू नहीं हो सकता है, ये उनका बात सीधा बिना बेहिचक वो ये बात कहे। उसके बाद भाजपा का जो अध्यक्ष अमित शाह, वो भी कहे कि जुमला, चुनावी जुमला था, और सुप्रीम कोर्ट में एक एफिडेविट देते हुए ये कहे कि मार्केट को डिस्टॉर्ट करेगा, इसलिए ये हम नहीं दे सकते। अभी चुनाव लगातार जो चुनाव पास आ रहा है और चुनाव में जो हार का सामना करना पड़ रहा है अलग अलग जगह पे, तो उसके बाद पिछला बजट में ये कहे कि हम लोग A2 plus FL plus 50 हम लोग पहले से स्वामीनाथन कमीशन को लागू कर रहे हैं। तो ये किसानों को एक धोखा से जो वादा किया था उससे धोखा, अभी किसान को धोखा दे रहे हैं। और अगर उदाहरण हम देखें सभी फसल का जो C2 दाम है, ये A2 plus FL का जो कॉस्ट है उससे 30 और 40% ज़्यादा है। और ख़ास करके अरहर और मूंग वगैरह का अगर देखें, लगभग प्रति क्विंटल 1300 से 1500 रुपया ज़्यादा है, A2 plus FL से C2 ज़्यादा है। तो आप किसान को जो पहले वादा किए थे उससे आप पीछे हट रहे हैं। वैसे ही ये जो C2 plus 50% नहीं देने का जो बात है, इससे किसानों को लगभग 3 लाख करोड़ का नुकसान प्रति इसमें हो रहा है। ये एक असेसमेंट भी हमारा है।
और ये एक बात कही जाती है कि अगर MSP यानी न्यूनतम मूल्य बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया तो खाने के दामों में भी महंगाई आ जाएगी। इस बात में ये कितनी हकीकत है?
नहीं, ये अगर उत्पादन का खर्च कम करें तो ये दिक्कत आएगी ही नहीं। एक तो जो उत्पादन के लिए जो ज़रूरत है, बीज हो, जो खाद हो, ये सब का जो खर्च है इसमें लगातार बढ़ते जा रही है और इसका जो दाम है इसको बांधने का कोई कोशिश इस सरकार का है नहीं, बल्कि खुला छूट है कंपनियों को कि जो मर्जी उनका मुनाफा बढ़ाने के लिए जो मर्जी दाम वो ले रहे हैं। और ये अगर इस दाम को अगर बांधने का एक कोशिश होती है और जो उत्पादन का खर्च कम करने के लिए कोई इंसेंटिव दिया जाए, हो सकता है जैसे मैं जिस पंचायत से आता हूँ तो उस पंचायत एक छोटा सा पंचायत है, 17,000 रुपया प्रति हेक्टेयर के लिए धान का खेती के लिए इंसेंटिव के तौर पर लेबर कॉस्ट का जो खर्च है उसके लिए किसानों को दिया जा रहा है। तो अगर ऐसा है तो उत्पादन का खर्च भी कम आता है और इसका कोई असर जो कंज्यूमर है उसको उनको नहीं होगा। पर इसके बावजूद जैसे भारत में जो दलहन का जो अरहर दाल का पिछले 2014-15 के बाद हम लोग देखें कैसे 2020 रुपया प्रति केजी हम लोग मार्केट में खरीदना पड़ा है। उस समय किसान को 30 और 40 के बीच ही उनको दाम मिल रहा था। तो ये इसमें ये कहाँ से कोई कनेक्शन है ही नहीं ना। किसान को जो दाम मिल रहा है और जो कंज्यूमर जो देना पड़ रहा है, तो बीच में जो ट्रेडर्स हैं, बड़े प्लेयर्स जो है, जैसे इसमें दलहन का जो बिक्री है उसमें बड़े पैमाने पे अदानी, रिलायंस, टाटा, बिरला और ITC, ये सभी इसमें जुड़े हैं, इनको मुनाफा इससे मिला है।
तो विजू, एक बार हमें आप ये भी बताइए कि ये जो फॉर्मूला में जो दो फॉर्मूला अलग अलग इस्तेमाल किए जा रहे हैं उनमें अंतर क्या है? अभी ये A2 plus FL का इस्तेमाल किया गया है MSP का हिसाब करने के लिए, और एक तरफ हमारे पास C2 है, तो A2 plus FL में कौन कौन से दाम देखे जाते हैं और C2 में क्या क्या देखा जाता है?
किसान का जो खर्च लगता है अलग अलग जो इनपुट्स के लिए, उसके साथ साथ जो पेड आउट कॉस्ट जिसे कहते हैं, और उसके साथ साथ जो परिवार का श्रम का भी एक जोड़ते हुए इसको A2 plus FL को कैलकुलेट किया जाता है। C2 में और कॉम्प्रिहेंसिव है, और भी जो खर्च जैसे ज़मीन का जो रेंट है और फिर जो आपका जो और कैपिटल जो उसका इंटरेस्ट है, और भी अगर देखें इंश्योरेंस प्रीमियम, इस तरह का इश्यूज भी इसमें जोड़ा जाता है। तो इसमें मैं पहले भी जो कहा लगभग 30 से 40% ज़्यादा जो A2 plus FL का कॉस्ट है उससे ज़्यादा ये C2 cost में होता है।
और C2 हमारा असली दाम जो लगता है किसान का।
हाँ, असली और उसमें भी एक और जानने का बात यहाँ है, जो राज्य सरकारें जो खर्च बताते हैं उससे बहुत कम ही केंद्र सरकार A2 plus FL और C2 भी जो राज्य सरकार अपना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से जो बताती है उससे बहुत कम ही इसको फाइनल कैलकुलेशन में लेता है। और उतना ही नहीं है, जो वेटेड एवरेज, जैसे अगर मान लीजिए केरल में 100 रुपया खर्च है, उत्पादन का खर्च है, और उत्तराखंड में 40 रुपया खर्च है। तो वो इस दोनों का एक एवरेज लिया जाता है। तो केरल का जो किसान है उनको जो उनका खर्च भी है वो भी नहीं मिलेगा। ये एक और इस इशू भी है। इसलिए यहाँ पे जो हम लोग बात करते हैं, कुछ राज्य सरकारें बोनस देती हैं, ये सरकार उस बोनस को भी रोकने का कोशिश कर रही है। केरल में जैसे केरल का जो वामपंथी सरकार है वहाँ पे वो धान का अगर उदाहरण अगर दे, केंद्र सरकार का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उससे 800 रुपया ज़्यादा प्रति क्विंटल वहाँ बोनस दिया जाता है। तो उसको रोकने का भी ये सरकार कोशिश कर रही है। तो ये खुद किसानों के लिए कुछ करने के लिए तैयार नहीं है, जो सरकारें कुछ करने का कोशिश कर रहे हैं उनको भी रोकने का।
और एक और बात हमारी आती है कि ये MSP घोषित अगर कर भी दिया जाए तो सरकार जो खरीदती है वो काफ़ी कम ही रहता है, तो इसमें आपको लगता है कि कुछ सुधार होगा या कुछ फ़र्क हमने देखा है?
नहीं, इस पे ये जो Narendra Modi और भाजपा के लोग हैं, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, बंगाल, ये सब राज्य में खास करके धान का एक उदाहरण मैं देना चाहता हूँ, जो 1550 रुपया प्रति क्विंटल न्यूनतम समर्थन मूल्य का घोषणा होती है, वहाँ के किसान को 800 और 1100, 1200 के से ज़्यादा किसी को नहीं मिल रहा, क्योंकि खरीद नहीं है। तो ये असली बात है। और पूरा देश में अगर देखें भी 20% से कम, वो भी सिर्फ धान, गेहूं इस तरीके से 2 या 3 फसल में खरीद भी हो रही है। ये असली सिचुएशन है। और इसमें जब तक इसमें कोई सुधार ना हो, आप घोषणा कर सकते हैं, अभी चुनाव आ रहा है तो घोषणा कर सकते हैं धान के लिए हम अभी से बात हो रही है कि 1750 या ऐसा कुछ वो घोषणा करने का सोच रहे हैं। 1750 जो है ये तब भी जो किसानों का जो उत्पादन का खर्च है उससे बहुत कम, बहुत से राज्यों में बहुत कम होगा। और 1750 अगर घोषणा भी कर रहे हैं, आप खरीद नहीं रहे तो इसका कोई फ़ायदा किसान को नहीं मिलने वाला। ये जो है सरकार बहुत तेज़ी से, इन्हीं का भाजपा का ही नेता शांता कुमार जी है, जो उनका सिफारिश है कि ये जो प्रोक्योरमेंट मैकेनिज़्म को भी ख़त्म करने का, तो बिना प्रोक्योरमेंट ये न्यूनतम समर्थन मूल्य का कोई मायना नहीं है। और अभी ये लोग ये इस न्यूनतम समर्थन मूल्य का भी पूरा राज्य सरकारों पर इसका जिम्मेदारी थोपने का भी कोशिश कर रहे
और राज्य सरकारों के पास इतना पैसा नहीं रहता।
हैं। इतना बिल्कुल है नहीं।
तो विजू, अब आगे क्या करना है, आगे किसान सभा क्या करने का सोच है और किसानों को क्या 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 मूड है इस वक्त देश में?
किसान काफ़ी गुस्सा है इस सरकार से, जो काफ़ी लुभावने वादे करते हुए सरकार में आए थे भाजपा और Narendra Modi, कोई भी वादा अब तक पूरा नहीं हुआ। अलग अलग राज्यों में हम लोग देखे संघर्ष, किसानों का संघर्ष चल रहा है। अखिल भारतीय किसान सभा भी पहले हम लोग राजस्थान, महाराष्ट्र, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल, हर राज्य में हम लोग का आंदोलन चला है। अभी आने वाले दिनों में 10 करोड़ हस्ताक्षर अभियान किसानों का मांग, किसान और खेत मजदूर का मांगों को लेके, और अगस्त 9 तारीख जो भारत छोड़ो आंदोलन का एनिवर्सरी है, उस दिन पूरा देश भर में कलेक्ट्रेट्स में इसको इस हस्ताक्षर अभियान को उनको सबमिट करना और उसके साथ साथ एक जेल भरो आंदोलन हम लोग कॉल किए हैं। इसमें ये नारा है कि किसान विरोधी भाजपा मोदी ये गद्दी छोड़ो, और इस जेल भरो आंदोलन में मजदूर वर्ग भी किसानों का समर्थन में बड़े पैमाने में भाग लेंगे। इतना ही नहीं, सितंबर 5 तारीख को पहले बार के लिए भारत में अखिल भारतीय किसान सभा, खेत मजदूर यूनियन और जो CITU, हम लोग किसान, खेत मजदूर और मजदूर वर्ग का बहुत बड़ा एक ऐतिहासिक एक रैली यहाँ दिल्ली में किसान मजदूर किसान संघर्ष रैली दिल्ली में होगी। इस सरकार को चेतावनी है, उनका जो नीतियाँ है किसान विरोधी, मजदूर विरोधी नीतियाँ है, इसको बदलो या गद्दी छोड़ो। आंदोलन तेज होने वाली है।
तो शुक्रिया विजू आज हमसे बातचीत करने के लिए और न्यूज़क्लिक देखने के लिए आपका धन्यवाद।